दोस्तों, अगर आप pf के मेंबर हैं, आपने अपना pf का फॉर्म भरा हुआ है, आपके पास SMS आया है your claim is under process will be settled shortly, तो इसका क्या मतलब होता है आप यहाँ देख सकते हैं। मैंने किसी का फॉर्म भरा हुआ है और उन्होंने मेरे को आज ही message किया है। ये समस्या सिर्फ इनकी नहीं है, इन्हीं के जैसे हज़ारों नहीं लाखों लोगों को हमेशा ये message आता है कि आपका सेटल कर दिया जाएगा शॉर्टली, और वो परेशान होते हैं कि भाई साहब इसका क्या मतलब हुआ, हमें क्या करना है, हमारा कितने दिन में आ सकता है। तो यही चीज़ मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम सागर है, मैं pf consultant हूँ और जो यहाँ आपको बता रहा हूँ ये मेरे पाँच साल के काम के अनुभव पे है और ये pf का नंबर एक चैनल है। मैं कोई भी बात थ्योरी में नहीं करता हूँ, मैं हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार लोगों का काम कर चुका हूँ, उस अनुभव के साथ आपको यहाँ बता रहा हूँ। आपको समझना होगा कि इस message का क्या मतलब है। इस message का बस इतना ही मतलब है जैसे कि आपने कोई रिक्वेस्ट लगा रखी है और आपको तसल्ली दी जाए कि अभी आपकी रिक्वेस्ट पेंडिंग में पड़ी हुई है, हम उसे सेटल कर देंगे। जैसा आपको एक एग्जांपल के लिए कह रहा हूँ, आपकी जो ट्रेन है, ट्रेन टिकट आपने कटवाई जो कि वेटिंग में आ रही थी, वेटिंग लिस्ट वेटिंग लिस्ट मान लिया कि यहाँ पे पंद्रह है, ठीक है। अब आपने चार दिन पहले टिकट कटवाई, तीसरे दिन आपके पास message आया कि अभी आपकी वेटिंग लिस्ट चौदह है, ठीक है। दूसरे दिन आपके पास message आया अभी आपकी वेटिंग लिस्ट जो है वो तेरह है, और जिस दिन आपकी ट्रेन छूटने वाली है उस दिन आपको आया कि कंफर्म या फिर आपकी कंफर्म नहीं हुई। ये समझ आता है आपको सिस्टम। तो ये रेलवे का सिस्टम है। रेलवे के सिस्टम में क्या होता है, आप अपना चेक कर सकते हैं कि कितना कितना आपका प्रोसेस हो गया है, आपकी करंट वेटिंग कितनी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली pf ऑफिस के अंदर ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं है कि आप देख सकें कि आपका फॉर्म किस स्टेज पे पहुंच गया है। अब आप बोलोगे सर जी ये स्टेज होते क्या हैं, तो स्टेज होने का सिंपल सा ये लॉजिक होता है कि आपके pf ऑफिस के अंदर में तीन स्टेजेस होते हैं। पहला स्टेज होता है जिसे बोला जाता है सबमिट एट पोर्टल। मैं आपको दिखा देता हूँ, चलिए ये देखिए, ये मैंने फॉर्म फाइल किया है अभी अभी, हम ये 25 जून को बना रहे हैं 11 बजे वीडियो। सबसे पहला स्टेप आपका होता है सबमिट एट पोर्टल। जब सबमिट एट पोर्टल है तो इसका मतलब है कि अभी अभी आपके फॉर्म जो है pf ऑफिस के सेंट्रल सर्वर पे चला गया है। इस जगह पे ज़्यादा देर नहीं रुकता है, इस जगह पे सिर्फ एक दिन रुकता है। उसके बाद जो अगला स्टेशन है, अगला स्टेशन होता है अंडर प्रोसेस। ये जो अंडर प्रोसेस है यही एक मेन बवाल है। मेन बवाल इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहाँ पे इसका सिंपल सा मतलब है कि मान लो मैं अधिकारी हूं, मेरे पास जो कंप्यूटर है मेरे उस पर सौ फॉर्म पेंडिंग में पड़े हुए हैं, तो मैं पहले जो डेट के हिसाब से आता है एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरह से मैं डेट के हिसाब से सीक्वेंस में कर रहा हूँ। अभी आपको ये पता नहीं लगेगा कि मेरा फॉर्म जो है कितने नंबर पे वेटिंग चल रहा है। तो जब तक आपका फॉर्म वेटिंग पे चल रहा है तब तक आपको इसी तरह का SMS भेजता रहेगा कि आपका करंटली अंडर प्रोसेस है।
और will be settled shortly. Will be settled shortly का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आपका form pass कर ही दिया जाएगा। Will be settled shortly आपको सिर्फ एक दिलासा देने के लिए है कि आपका अभी हमने चेक नहीं किया है, जब चेक किया जाएगा तो डिसाइड होगा कि आपका form pass हुआ या reject हुआ। ये वैसे ही है जैसे ट्रेन टिकट का होता है कि फॉर्म आपकी टिकट कंफर्म होगी या आपकी टिकट reject होगी, ये तभी पता लगेगा जब आपके जो डेट ऑफ जर्नी है उसके दिन ही डिसाइड होगा। तो यही होता है हिसाब किताब pf ऑफिस के सिस्टम में, जहां पे आपको इसी तरह की प्रॉब्लम आती है। अब मिसगाइड क्या होता है? मिसगाइड ये होता है कि अगर pf ऑफिस ये बता दे कि भाई साहब आपका जो है ना फॉर्म कितना पेंडिंग है, आपका फॉर्म जो है पेंडिंग नंबर 50 है, तो मेंबर को समझ आए कि हाँ पहले मेरा जब मैंने फाइल किया था उस टाइम पे वेटिंग 100 चल रही थी, अभी वेटिंग 50 है। लेकिन ऐसा सिस्टम एक्सपेक्ट करना बहुत ही ज़्यादा एडवांस हो जाएगा। pf ऑफिस इतना एडवांस नहीं चलता है। pf ऑफिस के पास ऐसा कोई टेक्नोलॉजी नहीं है जिसमें वो इस तरह की सुविधा आपको दे सके या एग्जैक्टली बता सके कि आपका फॉर्म प्रोसेस होने में कितना टाइम लगेगा। अगर मैं पर्टिकुलरली आपको जो ये मेरे कस्टमर हैं, जो ये मेरे क्लाइंट हैं, अगर मैं इनका ही आपको अगर चैट दिखाता हूँ तो यहाँ पे इनका यही प्रॉब्लम है कि इनका फॉर्म 2 दिन 4 दिन से पेंडिंग है और मैं यहाँ पे इन्हें पेंडिंग का बता भी रहा हूँ, पेंडिंग 4 दिन। इन्होंने कहा भाई कितने दिन लग सकते हैं, मैंने लिखा 5 से 20 दिन लग सकते हैं, पेंडिंग 9 दिन, मतलब पहले मैंने अपडेट किया था 4 दिन पहले, उसके बाद अपडेट किया तो 9 दिन से पेंडिंग हो गया। उसके बाद इन्होंने ये कहा कि क्या मेरा ही इस तरह का प्रॉब्लम है या फिर सबका है, तो मैंने बताया कि मोस्टली लोगों का पेंडिंग है। और ये इन्होंने अब इनके पास सुबह ये SMS आया है जहाँ पे लिखा है कि उनका क्लेम जो है अंडर प्रोसेस है और will be settled shortly. तो इनकी एक उम्मीद बन जाती है, जो कि उम्मीद टूटने के पूरे पूरे चांस है, टूट सकती है। क्यों टूट सकती है भाई? आपका form pass होगा या reject होगा ये अभी चेक ही नहीं किया गया है। तो मैं आपको जो बता रहा हूँ ये ऐसी जानकारी है जो आपको पूरे इंटरनेट पे कोई नहीं बता सकता। क्यों नहीं बता सकता कोई? मैं जितने चैनल है, अगर कोई ऐसा चैनल होता जहां मुझे पता होता कि हाँ ये काम करते हैं और जो ये काम करते हैं उसके अनुभव पे बता रहे हैं, तो मैं आपको कह सकता था। लेकिन अकेला एक चैनल है जहां पे मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। मेरे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो pf का काम करते हैं, जो कि बहुत सारे pf के फॉर्म भरते हैं। अगर वो लोग आके यूट्यूब चैनल पे बनाएं तो वो प्रैक्टिकल जानकारी आपको दे पाएंगे। वर्तमान में जो भी यूट्यूब चैनल्स हैं वो सारे यूट्यूबर्स हैं, उनका बस एक ही पर्पस होता है कि किसी तरह से आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लाना। आपको सच पता लगता है, आपको झूठ पता लगता है, आपको जो है मनगढ़ंत कहानी सुना दी जाए, उससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उनको सिर्फ एक चीज़ से मतलब है, व्यूज़ से। और मैं यहाँ पे जो आपको बता रहा हूँ ये मैं किसी का आपने देखा, मैं, मैंने किसी से फीस ली है और मुझे उसको रेगुलर अपडेट करना होता है, मैं उसको कैसे बता दूं कि भाई तेरा फॉर्म पास ही हो जाएगा, जब मुझे पता है कि ये फॉर्म पास होने की गारंटी नहीं है। SMS ये सिर्फ इतना बता रहा है कि आपका फॉर्म अभी देखा नहीं गया है। pf ऑफिस से हम ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि वो हमारे फॉर्म्स का एग्जैक्ट डेट बता दे। पाँच दिन लगेंगे, पंद्रह दिन लगेंगे, बीस दिन लगेंगे, कुछ पता नहीं है। और जो कहा गया कि ऑटोमेटिक क्लेम प्रोसेस हो जाते हैं, वो भी कई हद तक जो है अभी मेरे को देखने में नहीं आया है। कितने परसेंट फॉर्म्स को ऑटोमेटिक पास किया जा रहा है इसका भी कोई पैमाना नहीं है और ना ही कोई क्लैरिटी है। तो अगर आप भी इस SMS आने से एक्साइट हो गए हैं तो एक्साइट होने की ज़रूरत नहीं है। जब तक आपका क्लेम सेटल आपको ना दिख जाए तब तक आपको खुशी मनाने जैसी नहीं है। क्या हमें खुशी मनानी होगी? हमारे ही तो पैसे हैं, फिर खुशी किस बात की? तो देखिए, नॉर्मल 90 परसेंट केसेस में पैसे आसानी से निकल जाते हैं, लेकिन अगर 10 परसेंट केसेस फंसते हैं तो फिर आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है। तो अगर आप चाहें फॉर्म फाइल करवाना हो, आप फॉर्म मेरे से फाइल करवा सकते हैं। किसी परेशानी में आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या लॉजिक है, क्या करना होगा, कैसे करना होगा, तो मैं आपको रास्ता दिखा सकता हूं। अगर आप कहेंगे कि आप फीस ले लो और सारा कुछ आप ही कर दो, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि pf के अंदर में ऐसा मैकेनिज्म है कि आप मेंबर होने के नाते कंपनी में रिक्वेस्ट लगाते हैं, कंपनी उसे एक्सेप्ट करती है, फिर वो आगे pf ऑफिस में जाता है। आप अगर ये कहेंगे कि मैं यहाँ पे हूँ, मैं ज़ीरो पे बैठा हूँ, ज़ीरो पे मैं फ़ीस ले लूँ आपसे, मैं आपके लिए कंपनी चला जाऊँ, मैं आपके लिए pf ऑफिस चला जाऊँ, तो ये पॉसिबल नहीं होता है। मैं आपको गाइड ज़रूर कर सकता हूँ, मैं आपको सही सलाह ज़रूर दे सकता हूँ। अगर आप सही रास्ते पे चलेंगे तब तो आप मंजिल पे पहुँचेंगे, अगर आप रास्ता ही गलत ले रहे हैं तो आप मंजिल पे पहुंचोगे ही नहीं, ना ही आपका pf का काम होगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी है ज़रूर मुझे कमेंट में बताएं। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।